Hello friends, welcome to Xmart study 2.0 YouTube channel. साथियों, आज इस क्लास में जनवरी से अगस्त 2023 तक के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को इस क्लास में ऐड किए हैं। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो 350 प्रश्न हैं और ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा सिलेक्टेड और इम्पोर्टेंट है। इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आएगा, ये 100% गारंटी है। आज इस क्लास को कंप्लीट देख लीजिए। अभी 2023 तक का सारा करंट अफेयर्स आपको इस क्लास में आज करवा दिए हैं। इस क्लास के बाद आपको करंट अफेयर्स की कोई क्लास देखने की जरूरत नहीं है जनवरी से अगस्त 2023 तक का, क्योंकि इसमें सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने ऐड कर दिया है। तो चलिए बिना देरी किए क्लास को शुरू करते हैं। आप सभी साथी क्लास को एक लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए। आप में से कोई भी साथी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, इसका इससे आपको सारे क्लासेस की नोटिफिकेशन आएगी। तो देखिए आज के क्लास का पहला क्वेश्चन है, वर्ष 2023 के रेमन मैग्सेसे अवार्ड के चार संयुक्त विजेताओं में से कौन भारतीय व्यक्ति शामिल हैं? यानी देखिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है 2023 में चार व्यक्तियों को दिया गया है इस बार, ठीक है। उसमें से एक भारतीय भी है और उस भारतीय व्यक्ति का नाम आपको बताना है। तो याद रखिएगा डॉक्टर रवि कन्नन आर, ठीक है। याद रखिए 2023 में कुल मिलाकर चार विजेताओं को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया है, जिसमें से एक भारतीय हैं, उनका नाम है डॉक्टर रवि कन्नन आर. याद रखिएगा। देखिए रमन मैग्सेसे अवार्ड जिसको एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है, और देखिए रमन मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो विनोबा भावे, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कितनी हस्तियों को वर्ष 2023 का रेमन मैग्सेसे अवार्ड दिया गया? तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया चार हस्तियों को, और चार में से एक भारतीय हैं। अगला है, हाल ही में कौन प्रथम महिला रेलवे बोर्ड की नई चेयरपर्सन बनी है? तो साथियों प्रथम महिला जो कि रेलवे बोर्ड की नई चेयरपर्सन बनी है, तो याद रखिए राइट आंसर होगा जया वर्मा सिन्हा, ठीक है। जया वर्मा सिन्हा जो कि अभी हाल ही में रेलवे बोर्ड की नई चेयरपर्सन बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन पाकिस्तान में भारत की पहली महिला आई एफ एस अधिकारी बनी है? तो देखिए पाकिस्तान में भारत की पहली महिला आईएफएस अधिकारी कौन बनी है? याद रखिए Geetika Srivastava. Option number भी राइट है। साथियों क्लास बिल्कुल फास्ट करेंगे क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चन है और कम समय में करना है। देखिए तो हाल ही में किस सुंदरी ने मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब जीता है? तो देखिए मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता है? तो देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा प्रियन सेन ने, राइट है ऑप्शन नंबर सी। अगला है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में, देखिए प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व संस्कृति दिवस, वर्ल्ड संस्कृत डे, ये किस दिन मनाया जाता है? तो याद रखिए श्रावण माह की श्रावण माह की पूर्णिमा तिथि को, श्रावण महीने में जो पूर्णिमा पड़ता है उस तिथि को। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार लॉन्च की है? तो किस देश ने दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार को लॉन्च किया है? साथियों याद रखिएगा भारत ने, ऑप्शन नंबर डी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में किस खिलाड़ी को भारतीय प्रौद्योगिकी कंपनी इन्फोसिस के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इन्फोसिस के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किनको नियुक्त किया गया है? तो याद रखिएगा राफेल नडाल को, ठीक है, महान footballer Rafael Nadal, option number C. माफ करना यार, <laughs> फुटबॉलर बोल दिए। देखिए महान टेनिस खिलाड़ी Rafael Nadal, option number C correct answer हो जाएगा। देखिए राफेल नडाल जो है ये स्विट्जरलैंड के एक स्टार टेनिस प्लेयर हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष भारत भर में राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो नेशनल स्मॉल इंडस्ट्री डे ये किस तारीख को मनाया जाता है? याद रखिए 30 अगस्त को, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष 29 अगस्त को किनके जन्म दिवस पर पूरे भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस यानी नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाया जाता है? तो देखिए करेक्ट होगा मेजर ध्यानचंद के जन्म तिथि पर, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। 29 अगस्त को खेल दिवस मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष। अगला है free movement regime, free movement regime यानी एफ एम आर के तहत सीमा पर रहने वाली जनजातियां बिना वीजा के दूसरे देश के अंदर कितनी दूरी तक यात्रा कर सकती है? तो याद रखिएगा 16 किलोमीटर तक, राइट है ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है साथियों, किस देश ने 18 से 30 वर्ष की आयु के भारतीयों के लिए वीजा के लिए यंग प्रोफेशनल योजना शुरू की है? तो याद रखिए किस देश ने, तो यूके ने, यूनाइटेड किंगडम ने, ठीक है। 18 से 30 वर्ष की आयु के भारतीयों के लिए वीजा के लिए कौन सी योजना, तो यंग प्रोफेशनल योजना को शुरू किया है। देखिए माइक्रोन भारत का पहला सेमीकंडक्टर संयंत्र किस राज्य में स्थापित करने के लिए तैयार है? तो देखिए माइक्रोन जो है ये भारत का पहला सेमीकंडक्टर संयंत्र है जो कि कहाँ पर तैयार, ठीक है, कहाँ पर स्थापित करने के लिए तैयार है? तो याद रखिएगा गुजरात में, option number B correct answer है। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने हेरोइन की तस्करी के आरोप में एक 45 वर्षीय महिला को फांसी दे दी? तो साथियों याद रखिएगा सिंगापुर ने। और उस महिला का क्या नाम है? तो याद रखिएगा उस महिला का नाम है देखिए सरी देवी बिनते जाम, जामानी। ये जो है ड्रग्स यानी हेरोइन की तस्करी में पकड़ी गई थी 2018 में और इनको अभी हाल ही में फांसी दे दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत में वैश्विक रसायन और पेट्रोकेमिकल्स विनिर्माण केंद्र पर शिखर सम्मेलन का विषय क्या रहा? तो देखिए करेक्ट होगा स्थिरता और परिपत्रता, ऑप्शन नंबर ए। मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना कौन सा राज्य लागू करता है? तो राइट होगा option number B Madhya Pradesh.
किस राज्य ने मैंग्रोव सेल की स्थापना की घोषणा की है? तो किस राज्य में मैंग्रोव सेल स्थापित किया जाएगा? तो राइट है साथियों ऑप्शन नंबर सी पश्चिम बंगाल ने। नेक्स्ट है, किस देश ने मोबाइल इंटरनेट के लघु मोड के निर्माण के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं? तो देखिए वह कौन सा देश है जो कि मोबाइल इंटरनेट के लघु मोड के निर्माण के लिए दिशा निर्देश जारी किया है? तो राइट है साथियों चीन ने, option number A correct answer है। ऑनलाइन गेमिंग के पूर्ण अंकित मूल्य पर वस्तु एवं सेवा कर यानी जीएसटी कितना प्रतिशत लिया जाएगा? तो याद रखिए 28 प्रतिशत, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, खोंगसांग रेलवे स्टेशन जो खबरों में था ये किस राज्य में स्थित है? तो देखिए खोंगसांग रेलवे स्टेशन जो अभी हाल ही में खबरों में था ये कहाँ स्थित है? तो साथियों भारत के पूर्वोत्तर राज्य मणिपुर में, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, देखिए क्या है एयू माइक्रोस्कोपी जो खबरों में थी। तो देखिए एयू माइक्रोस्कोपी ये साथियों एक तारा है, ठीक है, नासा के हब्बल, देखिए नासा के हब्बल स्पेस टेलीस्कोप के द्वारा इसकी खोज की गई है। याद रखिएगा नासा जो कि अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी का नाम है। नेक्स्ट है, उन्मेषा और उत्कर्ष उत्सव का उद्घाटन किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में किया गया? तो याद रखिए उन्मेषा और उत्कर्ष उत्सव का उद्घाटन किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में किया गया? तो मध्य प्रदेश राज्य में, ऑप्शन नंबर ए। कौन सा शहर जी ट्वेंटी पर्यावरण और जलवायु स्थिरता मंत्री मंत्री स्तरीय बैठक का मेजबान है? तो करेक्ट होगा option number A Chennai. Next question देखते हैं, यूनेस्को ने किस शहर को खतरे में पड़े विश्व धरोहर केंद्रों की सूची में जोड़ने का सुझाव दिया है? तो देखिए यूनेस्को ने किस शहर को खतरे में पड़े विश्व धरोहर केंद्रों की सूची में जोड़ने का सुझाव दिया है? तो याद रखिएगा वेनिस ने, ठीक है, वेनिस शहर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाल्कन शील्ड 2023 जो कि एक सैन्य अभ्यास है जिसमें किन देशों ने भाग लिया? तो फाल्कन शील्ड 2023 का एक सैन्य अभ्यास है, इसमें चीन और यूएई यानी चीन और संयुक्त अरब अमीरात ने भाग लिया, याद रखना ऑप्शन नंबर बी। किस संस्था ने यूटीआई पैदा करने वाले बैक्टीरिया का पता लगाने के लिए पॉइंट ऑफ केयर टेस्टिंग यानी पीओसीटी प्रोटोटाइप को विकसित किया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों, याद रखिए आईआईटी गुवाहाटी ने, ऑप्शन नंबर भी करेक्ट है। नेक्स्ट है, रिलायंस जियो ने हाल ही में किस देश को high speed optic fibre cable से जोड़ने से संबंधित कार्य को पूरा किया? तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा मालदीव को, ठीक है। रिलायंस जियो ने हाल ही में किस देश को high speed optic fibre cable से जोड़ने से संबंधित कार्य को पूरा किया? तो मालदीव में। अगला है, अनवर उल हक कक्कड़ को किस देश का नया कार्यवाहक प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा पाकिस्तान का। वैसे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री अभी कौन है? तो याद रखिए शहबाज शरीफ जी। और अनवर उल हक को, उन, अनवर उल हक कक्कड़ को अभी पाकिस्तान का कार्यवाहक प्रधानमंत्री भी नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, राशन स्ट्रेल जो खबरों में देखा गया था किस बीमारी से संबंधित है? तो याद रखिएगा तपेदिक से, ऑप्शन नंबर बी तपेदिक, जिसको हम बोलते हैं क्षय रोग, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, Ayushman Bharat digital mission की डिजिटल स्वास्थ्य प्रोत्साहन योजना को कब तक बढ़ा दिया गया? तो देखिए राइट है दिसंबर 2023 तक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व के क्रूज जहाज आइकन ऑफ द सीज का मालिक कौन सी कंपनी है? तो विश्व का जो क्रूज जहाज है, देखिए आइकन ऑफ द सीज, इस देखिए इस जहाज का मालिक कौन सी कंपनी है? तो करेक्ट आंसर है option number A Royal Caribbean, option number A. किस शहर के मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने कार्बन लाइट मेट्रो ट्रेवल कार्यक्रम को शुरू किया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा नई दिल्ली ने, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। अगला है, कौन सा राज्य राज्य के आपदा प्रवण शहरों का व्यापक सर्वेक्षण करने के लिए तैयार है? तो देखिए कौन सा राज्य है जो राज्य के आपदा प्रवण शहरों का व्यापक सर्वेक्षण करने के लिए तैयार है? याद रखिएगा उत्तराखंड, ऑप्शन नंबर बी। डाक जीवन बीमा किस केंद्रीय मंत्रालय से संबंधित है? तो देखिए डाक जीवन बीमा जो है ये किस केंद्रीय मंत्रालय से संबंधित है? तो साथियों संचार मंत्रालय से, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, पौधे खाने वाले डायनासोर जिसका नाम है थायरोसारस इंडिकस का सबसे पुराना जीवाश्म अवशेष भारत के किस राज्य में पाया गया है? तो याद रखिएगा राजस्थान में। अन्नपूर्णा खाद्य पैकेट योजना किस राज्य ने शुरू किया है? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अन्नपूर्णा खाद्य पैकेट योजना जो है ये किस राज्य ने शुरू किया है? तो राजस्थान ने, ऑप्शन नंबर सी। महाराष्ट्र द्वारा स्थापित उद्योग रत्न पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? तो राइट आंसर होगा रतन टाटा को, option number A. Mission Amrit Sarovar के अनुसार प्रति जिले में अमृत सरोवर स्थापित करने का लक्ष्य क्या है? तो राज्य के प्रत्येक जिलों में साथियों कम से कम 75 अमृत सरोवर जो है यह स्थापित करने का लक्ष्य रखा गया है, याद रखिएगा। कौन सा राज्य शासन अप्लाईदारी यानी सरकार आपके द्वार अभियान लागू किया है या लागू करता है? तो देखिए सरकार आपके द्वार योजना जो है ये महाराष्ट्र, महाराष्ट्र राज्य सरकार की एक योजना है, तो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए। एक जिला एक उत्पाद ने किस केंद्रीय मंत्रालय के साथ अपना सहयोग शुरू किया है? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा ग्रामीण विकास मंत्रालय के साथ, ऑप्शन नंबर ए। किस संस्था ने मरीजों का इलाज करने से डॉक्टरों के इनकार पर दिशा निर्देश जारी किया है? तो याद रखिएगा एनएमसी ने, एनएमसी यानी राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग ने। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने प्रशासनिक प्रक्रियाओं में पारदर्शिता लाने के लिए मानव संपदा पोर्टल को लॉन्च किया है? तो साथियों करेक्ट होगा उत्तर प्रदेश ने, ऑप्शन नंबर सी। किस केंद्रीय मंत्रालय ने टेली लॉ 2.0 पहल को शुरू किया है? तो देखिए राइट है कानून और न्याय मंत्रालय ने, option number A. B twenty summit India 2023 का मेजबान कौन सा शहर है? तो याद रखिएगा बी ट्वेंटी समिट इंडिया 2023 का मेजबान कौन सा शहर है? तो नई दिल्ली, ऑप्शन नंबर बी। यानी बी ट्वेंटी जो समिट जो इंडिया, इंडिया में हुआ 2023 में, इसका मेजबान किस शहर ने किया? तो नई दिल्ली ने। अगला है, भर्तीकर्ताओं और डिजिटल रूप से कुशल उम्मीदवारों के बीच अंतर को बांटने, ठीक है, अंतर को बांटने के लिए किस संस्था ने टैलेंट कनेक्ट पोर्टल का अनावरण किया है? तो राइट आंसर है नैसकॉम ने, ऑप्शन नंबर बी।
किस केंद्रीय मंत्रालय ने खादी रक्षक लॉन्च किया है? तो खादी रक्षक को साथियों सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है, याद रखिएगा। 2023 में उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म, फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए रॉकेटरी ने, रॉकेटरी द नम्बी इफेक्ट। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो करेक्ट आंसर देखिएगा, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय नहीं, 2023 में अगर पूछेगा तो आपका नीरज चोपड़ा हो जाएगा। वैसे नीरज चोपड़ा जो है ये विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले दूसरे भारतीय हैं साथियों, दूसरे याद रखना, क्योंकि इससे पहले जो है 2006 में अभिनव बिंद्रा ने अभिनव बिंद्रा ने तीरंदाजी में गोल्ड मेडल जीता था विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में। ठीक है, तो याद रखना नीरज चोपड़ा दूसरे नंबर के हैं। देखिए अगर पूछे कितने मीटर तक भाला फेंका था तो 88.17 मीटर, और दूसरे स्थान पर कौन रहा था तो दूसरे स्थान पर पाकिस्तान के नदीम रहे थे, इन्होंने 87.82 मीटर दूरी तक भाला फेंका था। कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल के 25वें महानिदेशक के रूप में नियुक्त किए गए हैं? तो देखिएगा काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा Rakesh Pal, option number B correct है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पीएम मोदी को किस देश ने अपने सर्वोच्च सम्मान Grand Cross of the Legion of Honour से सम्मानित किया है? तो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर सी फ्रांस ने। कौन व्यक्ति हाल ही में एसबीआई कार्ड के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो देखिए राइट होगा Abhijit Abhijit Chakraborty, option number A. Next question है, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा बुनियादी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा Ullas, option number B correct है। हाल ही में किसे वर्ष 2023 का लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है? तो साथियों करेक्ट होगा नरेंद्र मोदी जी को, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में कौन शतरंज खिलाड़ी भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखिए Aditya Samant, option number D. किस फुटबॉल टीम ने फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 का खिताब जीता है? तो करेक्ट होगा साथियों स्पेन ने, ऑप्शन नंबर डी स्पेन ने अभी आ, याद रखिएगा फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 का खिताब जीत लिया है। 15 अगस्त 2023 को पूरे भारत में कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया गया? तो राइट होगा ऑप्शन नंबर बी सतहत्तरवां। अगला है, हाल ही में किस हॉकी टीम ने मेंस एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 2023 का खिताब जीत लिया है? तो देखिए करेक्ट है भारत ने, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। अगला है, जिस स्थान पर चंद्रयान तीन का मूल लैंडर उतरा उस स्थान को किस नाम से जाना जाएगा? तो देखिए राइट होगा ऑप्शन नंबर सी शिव शक्ति के नाम से। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। चलिए अगला है, चंद्रमा के जिस स्थान पर चंद्रयान दो ने अपने पद चिन्ह छोड़े वह पॉइंट अब क्या कहलाएगा? तो राइट होगा ऑप्शन नंबर बी तिरंगा पॉइंट। पीएम मोदी ने किस तारीख को प्रतिवर्ष देश भर में राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की है? तो 23 अगस्त को। देखिए 23 अगस्त को ही जो है चंद चंद्रयान तीन जो है ये साथियों चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड किया था और सफलतापूर्वक लैंड किया था। तो याद रखिए इसीलिए 23 अगस्त को प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाया जाएगा। ठीक है, चलिए अगला है, उनहत्तरवें नेशनल फिल्म पुरस्कारों में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? तो करेक्ट होगा साउथ एक्टर अल्लू अर्जुन को, ऑप्शन नंबर सी। राष्ट्रीय स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 के 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में पहला स्थान किस शहर को मिला है? तो करेक्ट होगा वन एंड ओनली इंदौर को, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में किस राज्य में भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित स्कूल खोला गया है? तो देखिए इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों, याद रखिएगा केरल राज्य में, ऑप्शन नंबर डी। अगला है, हाल ही में निर्वाचन आयोग ने किसे अपने नए नेशनल आइकॉन के रूप में नियुक्त किया है? तो इलेक्शन कमीशन ने अपने नेशनल नए नेशनल आइकॉन के रूप में किसको नियुक्त किया है? तो सचिन तेंदुलकर को, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में कौन चांद के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? तो राइट होगा ऑप्शन नंबर डी भारत। अगला है, हाल ही में किसे महाराष्ट्र सरकार द्वारा स्थापित पहला उद्योग रत्न पुरस्कार दिया गया है? तभी मैंने आपको बताया रतन टाटा को। अगला है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में राष्ट्रीय बाघ दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो साथियों अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस ये तो 29 जुलाई को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। हाल ही में कौन शतरंज खिलाड़ी भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो देखिए भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर अभी मैंने आपको बताया, एक दो क्वेश्चन रिपीट हो गया है साथियों, आदित्य सामंत। चलिए अगला है, हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार भारत के किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम युगे युगीन भारत बनेगा? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी नई दिल्ली में। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस यह किस तारीख को मनाया जाता है? तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी 28 जुलाई को। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में 27 जुलाई 2023 को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर बी पचासीवा स्थापना दिवस। प्रतिवर्ष दुनिया भर में 28 जुलाई को किस रोग के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए एक दिवस मनाया जाता है? तो 28 जुलाई को प्रत्येक वर्ष साथियों क्या मनाया जाता है? तो याद रखिएगा विश्व हेपेटाइटिस डे, तो करेक्ट होगा हेपेटाइटिस के लिए। अगला है, प्रतिवर्ष पूरे भारत में कारगिल विजय दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो कारगिल विजय दिवस जो है ये 26 जुलाई को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस देश से संबंधित खिलाड़ी लाहिरू थिरीमाने ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया? तो लाहिरू थिरीमाने ये साथियों श्रीलंका के एक पूर्व क्रिकेटर हैं, इन्होंने जो है अभी क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में दुलीप ट्रॉफी या दिलीप ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? तो करेक्ट होगा option number B south zone ने। हाल ही में कौन न्यूनतम आय गारंटी कानून बनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो देखिए साथियों कौन न्यूनतम आय गारंटी कानून बनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो याद रखिएगा Rajasthan, option number D correct होगा।
प्रतिवर्ष राष्ट्रीय प्रसारण दिवस नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट है ऑप्शन नंबर बी 23 जुलाई को। कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल के 25वें महानिदेशक के रूप में नियुक्त किए गए हैं? तो करेक्ट होगा option number B Rakesh Pal. हाल ही में किस राज्य की सरकार ने महिलाओं को प्रति माह आर्थिक सहायता देने हेतु गृहलक्ष्मी नामक योजना शुरू की है? तो देखिए गृहलक्ष्मी नामक योजना ये कर्नाटका राज्य सरकार ने शुरू किया है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। हाल ही में कौन मनमीत के नंदा के स्थान पर इन्वेस्ट इंडिया की नई एमडी और सीईओ बनी है? तो करेक्ट है साथियों, याद रखिएगा इन्वेस्ट इंडिया की नई एमडी और सीईओ कौन बनी है? तो Nivruti Roy, option number D correct होगा। कौन व्यक्ति हाल ही में सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के नए अध्यक्ष बने हैं? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा Neeraj Akhoury, option number B correct है। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व शतरंज दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी 20 जुलाई को। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे ओमान चांडी का 79 इयर्स की उम्र में निधन हो गया? तो ओमान चांडी जो है ये केरल राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके थे, जिनका अभी देहांत हो गया। हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने विंबलडन 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो देखिए करेक्ट होगा option number B Marketa Vondrousova ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में 16 जुलाई 2023 को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो देखिए करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर सी पंचानबेवा स्थापना दिवस। हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने विंबलडन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो देखिए करेक्ट है कार्लोस अल्काराज ने, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो साथियों राइट है ऑप्शन नंबर सी 17 जुलाई को। किस महिला क्रिकेटर को जून 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो साथियों जून 2023 के लिए ICC player of the month किस महिला खिलाड़ी को मिला है? तो एशले गार्डनर, जो कि ऑस्ट्रेलिया की एक महिला क्रिकेटर हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में 12 जुलाई 2023 को नाबार्ड ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी बयालीसवां। नाबार्ड की स्थापना 1982 में हुई थी, याद रखिए इसका मुख्यालय जो है वो मुंबई में स्थित है। किस पुरुष क्रिकेटर को जून 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो साथियों राइट होगा वानिंदु हसरंगा, जो कि श्रीलंका के एक स्पिनर गेंदबाज हैं। अगला है, हाल ही में कौन युवा वर्ल्ड तीरंदाजी चैंपियनशिप की रिकर्व वर्ग में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बनी है? तो राइट होगा option number D Parth Salunkhe. प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व जनसंख्या दिवस, ठीक है, ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट है ऑप्शन नंबर ए 11 जुलाई को। कौन व्यक्ति हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण के नए अध्यक्ष बने हैं? तो राइट है ऑप्शन नंबर बी के राजारमन।
हाल ही में किसे जापानी स्पोर्ट्स ब्रांड एसिक्स इंडिया की नई ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट है option number A Shraddha Kapoor को। देखिए कौन व्यक्ति हाल ही में राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं? तो साथियों राइट है जस्टिस एपी शाही। याद रखिएगा ये राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं। हाल ही में किसे आरबीआई के नए कार्यकारी निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट होगा पी वासुदेवन जी को, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किस खेल से संबंधित बांग्लादेशी खिलाड़ी तमीम इकबाल ने अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास ले लिया? तो तमीम इकबाल जो कि बांग्लादेश के एक क्रिकेटर हैं, तो option number B cricket correct होगा। हाल ही में जारी हुई ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में भारत को एक देशों में कौन सा स्थान मिला है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी 126वां स्थान। हाल ही में किस शहर में भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट लॉन्च की गई है? तो भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट कहाँ लॉन्च की गई है? तो साथियों ऑप्शन नंबर डी चेन्नई में। हाल ही में किसे वर्ष 2022-23 के लिए ए I F F पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर का पुरस्कार मिला है? तो राइट होगा option number C Lallianzuala Chhangte को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में एलआईसी के नए मुख्य निवेश अधिकारी बने हैं? तो एलआईसी के नए मुख्य निवेश अधिकारी कौन बने हैं? तो रत्नाकर पटनायक जी साथियों, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला है 7 अप्रैल 2023 को मनाए गए विश्व स्वास्थ्य दिवस की थीम क्या रखी गई? अब देखिए 7 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड हेल्थ डे। तो 2023 की थीम क्या थी? तो याद रखिए health for all, option number B right है। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने ऑनलाइन गैम्बलिंग पर प्रतिबंध लगाने वाला विधेयक पास किया है? तो भाई देखिए किस राज्य सरकार ने ऑनलाइन गैम्बलिंग पर प्रतिबंध लगाने वाला विधेयक पास किया है? तो याद रखिएगा, माफ करना, देखिए किस राज्य सरकार ने, तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, तमिलनाडु ने, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। अगला है <clears throat> हाल ही में कौन अमेरिकी प्रभाव वाले ग्रुप नाटो का 31वां सदस्य देश बना है? नाटो यानी नॉर्थ एटलांटिक ट्रेटी ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म होता है, और इसका 31वां सदस्य देश कौन सा बना है? तो Finland, option number D right होगा, फिनलैंड, याद रखिए। चलिए ये क्वेश्चन तो मैंने अभी बताया, नया आरबीआई का नया कार्यकारी निर्देशक तो अभी आपको बताएँ कौन बने थे, ठीक है, बिल्कुल पी वासुदेवन जो है वो आरबीआई के नए कार्यकारी निर्देशक बने हैं। तो ये क्वेश्चन मत पढ़िए। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया के नए प्रबंध निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया के नए प्रबंध निर्देशक के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है साथियों, तो याद रखिएगा Kenichi Umeda, option number A correct answer हो जाएगा। अगला है, कौन व्यक्ति हाल ही में दोपहिया वाहन कंपनी हीरो हीरो मोटरकॉर्प के नए सीईओ बने हैं? तो हीरो के नए सीईओ कौन बने हैं? तो Niranjan Gupta, option number A right है। हाल ही में भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिका विदेश विभाग के नए सीईओ बने हैं। तो देखिए हाल ही में भारतीय मूल के इनमें से कौन से वो व्यक्ति हैं जो कि अमेरिकी विदेश विभाग के नए सीईओ बने हैं? तो याद रखिए Richard Verma, option number D.
हाल ही में इफ्पो, देखिए इफ्पो ने वर्ष 2022-23 के लिए कर्मचारी भविष्य निधि पर ब्याज दर 8.10% से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो 8.15%, ऑप्शन नंबर ए राइट है। किस क्रिकेट टीम ने पहली बार आयोजित वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023 का खिताब जीता है? तो वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023 का खिताब किसने जीता है? तो ये पहली बार ही आयोजित हुआ था और मुंबई इंडियंस ने जीता है, याद रखना ऑप्शन नंबर ए। जिस तरह पुरुषों का आईपीएल होता है उसी तरह ये वुमेन्स प्रीमियर लीग ये महिलाओं का है, जिसको अभी जीत लिया है मुंबई इंडियंस ने। हाल ही में कौन मार्कोस त्रोजो के स्थान पर न्यू डेवलपमेंट बैंक की नई प्रमुख बनी है? तो देखिए न्यू डेवलपमेंट बैंक की नई प्रमुख कौन बनी है? तो Dilma Rousseff, option number B correct है। हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति टेक्स्ट एडिटिंग प्लेटफॉर्म, ठीक है, ग्रामली के नए सीईओ बने हैं? तो राइट आंसर होगा राहुल रॉय चौधरी, याद रखिए option number B Rahul Roy Chaudhary. Next question है, हाल ही में केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता 4% बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो पहले 38% था और 4% अभी बढ़ा है तो 42% हो गया है, ऑप्शन नंबर सी। देखिए हाल ही में अर्जेंटीना के लुइस कैफरेली को एबेल प्राइज 2023 मिला, जो कि किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो देखिए एबेल प्राइज ये साथियों गणित के क्षेत्र में दिया जाता है, मैथमेटिक्स के क्षेत्र में। अगला है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो जल दिवस ये 22 मार्च को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। कौन सा राज्य हाल ही में राइट टू हेल्थ बिल पारित करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो देखिए राइट टू हेल्थ बिल पारित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो साथियों Rajasthan, option number D correct होगा। प्रतिवर्ष पूरे भारत में शहीद दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो देखिए शहीद दिवस ये 23 मार्च को मनाया जाता है और 31 जनवरी को मनाया जाता है। तो देखिए राष्ट्रीय शहीद दिवस ये 30 जनवरी को मनाया जाता है और शहीद दिवस ये 23 मार्च को, क्योंकि 23 मार्च को ही जो है 1930 को किसको किसको फांसी दी गई थी? तो भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को। अगला है, हाल ही में भारत की आ, हाल ही में भारत की किस प्रथम महिला खिलाड़ी के नाम पर रायबरेली में स्टेडियम बनाया गया है? तो राइट आंसर होगा रानी रामपाल के नाम पर। रानी रामपाल जो कि भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी है। हाल ही में किसे दीपक बगाला के स्थान पर, ये क्वेश्चन हो गया, अभी नया क्वेश्चन मैंने आपको बताया इन्वेस्ट इंडिया की नई एमडी, ये पुराना क्वेश्चन ऐड हो गया है, नया क्वेश्चन मैंने आपको ऑलरेडी बताया है इसी क्लास में पहले, ठीक है। हाल ही में किस देश से संबंधित खिलाड़ी टिम पेन ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो देखिए करेक्ट है टिम पेन जो कि ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर है, तो ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। कौन व्यक्ति हाल ही में अरुण कुमार सिंह के स्थान पर बीपीसीएल के नए चेयरमैन और प्रबंध निर्देशक बने हैं? तो भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी बीपीसीएल के नए चेयरमैन और प्रबंध निर्देशक कौन बने हैं? तो G Krishna Kumar, option number C correct है।
हाल ही में किस भाषा की प्रसिद्ध लेखिका शिव शंकरी को वर्ष 2022 का सरस्वती सम्मान मिला है? तो साथियों देखिएगा किस भाषा की प्रसिद्ध लेखिका है शिव शंकरी, इनको 2022 का सरस्वती सम्मान मिला है। तो याद रखिए तमिल भाषा का, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, तमिल। अगला है, हाल ही में जारी हुई वर्ष 2023 की वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में भारत को कौन, कौन सा स्थान मिला है? तो राइट है ऑप्शन नंबर बी 125वां। हाल ही में कौन IT smart IT company TCS यानी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो टीसीएस के नए एमडी और सीईओ के कृतिवासन जी बने हैं। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, के कृतिवासन। हाल ही में सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड में देखिए सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड्स में Shashikant Das governor of the year पाने वाले अब तक के कौन से भारतीय बने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दूसरे। हाल ही में कौन प्रथम भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिकी एयरफोर्स के सहायक रक्षा मंत्री बने हैं? तो याद रखिएगा साथियों Ravi Chaudhary, option number D. कौन व्यक्ति हाल ही में भारत में अमेरिका के नए राजदूत बने हैं? तो राइट है Eric Garcetti, option number B, जो कि अभी अमेरिका के नए राया भारत में अमेरिका के नए राजदूत नियुक्त किए गए हैं। हाल ही में जारी सिपरी की वर्ष 2023 की रिपोर्ट के मुताबिक कौन दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश बना है? तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी साथियों भारत। अगला हाल ही में जारी हुई आईक्यू एयर की वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2022 में भारत को दुनिया भर में कौन सा स्थान मिला है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी आठवां स्थान। हाल ही में किस पुरुष क्रिकेटर को फरवरी महीने के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो राइट है हैरी ब्रुक को, हैरी ब्रुक जो कि इंग्लैंड के हैं। हाल ही में कौन वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की पहली महिला लोको पायलट बनी है? तो राइट है option number D Surekha Yadav. कौन व्यक्ति हाल ही में आईटी कंपनी टेक महिंद्रा के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो टेक महिंद्रा के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो याद रखिए Mohit Joshi ji, option number D right answer होगा। हाल ही में किसे वर्ष 2022 का व्यास सम्मान मिला है? तो वर्ष 2022 का व्यास सम्मान डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी जी को मिला है, option number C. Oscar awards 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? तो राइट है साथियों ब्रेंडन फ्रेजर को, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। हाल ही में 10 मार्च 2023 को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो राइट है ऑप्शन नंबर बी चौवनवा। हाल ही में कौन भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की पहली महिला कमांडर बनी है? तो राइट है शालिजा धामी, याद रखिए ऑप्शन नंबर सी। साथियों आपको क्लास बिल्कुल फास्ट करवा रहे हैं ताकि कम समय में आप लोग सारे क्वेश्चन पढ़ सको, क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादा है और एक ही क्लास में करना है। हाल ही में मानिक साहा लगातार दूसरी बार किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं? तो राइट है साथियों त्रिपुरा राज्य के, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में कौन न्यूयॉर्क कोर्ट में पहले भारतीय अमेरिकी जज बने हैं? तो न्यूयॉर्क कोर्ट में पहले भारतीय अमेरिकी जज कौन बने हैं? तो Arun Subramanian ji, option number B.
हाल ही में नेफ्यू रियो कौन सी बार नागालैंड के मुख्यमंत्री बने हैं? तो नेफ्यू रियो जो कि नागालैंड के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं, याद रखिए लगातार ये पांचवी बार नागालैंड के मुख्यमंत्री बने हैं, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन विद्या देवी भंडारी के स्थान पर नेपाल के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो याद रखिए रामचंद्र पौडेल जी जो कि नेपाल के नए राष्ट्रपति हैं, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किसने प्रिट्जकर अचीवमेंट, माफ करना, प्रिट्जकर आर्किटेक्चर है ना, आर्किटेक्ट, आर्किटेक्चर प्राइज 2023 को जीत लिया है? तो करेक्ट आंसर होगा डेविड चिपरफील्ड ने, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है, जो कि पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। हाल ही में किस फुटबॉल टीम ने संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? तो याद रखिए संतोष ट्रॉफी 2023 को किसने जीता है? तो कर्नाटका ने, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। हाल ही में किसने BBC Indian sports women of the year 2022 का पुरस्कार जीता है? तो राइट होगा साथियों, याद रखिए मीराबाई चानू ने, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में वित्त मंत्रालय के तहत 28वें लेखा महानियंत्रक बने हैं? तो याद रखिए करेक्ट होगा S S Dubey ji, option number C. प्रतिवर्ष दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का <coughs> कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, इसका आंसर जो है मैं आपको बता ही देता हूँ। देखो 8 मार्च को, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में किसने नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो राइट होगा अनुपमा उपाध्याय ने, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में वो वान थुओंग ये किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो साथियों वो वान थुओंग ये किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो वियतनाम के, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। कौन व्यक्ति हाल ही में पत्र सूचना कार्य कार्यालय यानी पीआईबी के नए प्रधान महानिदेशक बने हैं? तो याद रखिए कौन व्यक्ति हाल ही में पत्र सूचना कार्यालय यानी पीआईबी के नए प्रधान महासचिव बने हैं? तो राइट आंसर है Rajesh Malhotra ji, option number C. हाल ही में किसे सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी की नई महा महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो एसएसबी की नई महानिदेशक के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो साथियों रश्मि शुक्ला जी को, option number D correct answer होगा। कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय विद्युत विनियामक आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं? तो राइट है, याद रखिएगा जिष्णु बरुआ, ऑप्शन नंबर बी। कौन व्यक्ति हाल ही में अरुण चावला के स्थान पर फिक्की के नए महासचिव बने हैं? तो याद रखिए शैलेश पाठक जो कि फिक्की के नए महासचिव बने हैं। अगला है, हाल ही में किस महिला फुटबॉलर ने FIFA player of the year 2022 का पुरस्कार जीता है? तो राइट है साथियों option number B Alexia Putellas ने। नेक्स्ट है, हाल ही में किस पुरुष फुटबॉलर ने FIFA player of the year 2022 का पुरस्कार जीता है? तो देखिए राइट है option number C Lionel Messi ने। हाल ही में जारी हुई वर्ष 2023 की ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत को 55 देशों में कौन सा स्थान मिला है? तो राइट है ऑप्शन नंबर बी बयालीसवां।
हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने ICC women's T twenty world cup 2023 का खिताब जीता है? तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर डी ऑस्ट्रेलिया ने। कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल यानी डीसीजीआई बने हैं? तो करेक्ट है साथियों, याद रखिए डॉक्टर राजीव रघुवंशी जी, जो कि अभी भारत के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल बने हैं। हाल ही में यूनिसेफ इंडिया ने किसे अपना नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो यूनिसेफ इंडिया ने किसे अपना नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो साथियों आयुष्मान खुराना को, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में कौन शतरंज खिलाड़ी भारत के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो अस्सीवें ग्रैंड मास्टर भारत के कौन बने थे? तो Vignesh Vignesh ji, Vignesh NR, option number C. हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार किस राज्य में उत्तर भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया जाएगा? <coughs> तो देखिए उत्तर भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र यह हरियाणा में स्थापित किया जाएगा साथियों, ऑप्शन नंबर बी। कौन व्यक्ति हाल ही में नीति आयोग के नए सीईओ बने हैं? तो देखिए करेक्ट है B B R Subrahmanyam ji, option number A correct है। अगला है दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो देखिए बेस्ट फिल्म का पुरस्कार किसको मिला था दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में? तो द कश्मीर फाइल्स को, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने रणजी ट्रॉफी 2022-23 का खिताब जीता है? तो करेक्ट होगा सौराष्ट्र ने। सौराष्ट्र यानी याद रखिएगा option number D Saurashtra Gujarat को ही बोला जाता है, तो option number D correct answer हो जाएगा। अगला है हाल ही में बाफ्टा अवार्ड शो 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ मुख्य अभिनेता का अवार्ड मिला है? तो करेक्ट है ऑस्टिन बटलर को, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में यूरोपीय संघ ने किस वर्ष से गैस और डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो भाई याद रखिए 2035 से, है ना, 2035 से यूरोपीय यूनियन ने जो जो कार डीजल और गैस से चलती है उस पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। हाल ही में किस खेल से संबंधित महान भारतीय खिलाड़ी तुलसीदास बलराम का सतासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो याद रखिए फुटबॉल से संबंधित थे। हाल ही में किसे बी एस राजू के स्थान पर भारतीय थल सेना के अगले उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट है साथियों एम वी, देखिए एम वी सुचिंद्र कुमार जी को, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। अगला है हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति वीडियो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म YouTube के नए सीईओ बने हैं? तो राइट है नील मोहन जी साथियों, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में कौन टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में सौ विकेट लेने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर बनी है? तो करेक्ट है Deepti Sharma, option number A correct answer हो जाएगा। अगला है हाल ही में किसे महाराष्ट्र राज्य का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो साथियों रमेश बैस को, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। हाल ही में निकोस क्रिस्टोडोलाइड्स किस यूरोपीय देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो राइट आंसर है साइप्रस के, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किसे वर्ष 2022 के महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो 2022 के महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया है? तो अप्पा साहेब धर्माधिकारी जी को, ऑप्शन नंबर बी।
हाल ही में मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू भारत के किस पड़ोसी देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो देखिए राइट आंसर होगा बांग्लादेश के, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। हाल ही में किस पुरुष क्रिकेटर को जनवरी महीने के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा शुभमन गिल, भारत। ठीक है, भारत के शुभमन गिल को। हाल ही में कौन क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में शतक जड़ने वाले पहले भारतीय कप्तान बने हैं? तो राइट है Rohit Sharma, hitman, option number C. हाल ही में किस शहर में भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट खोला गया है? तो भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट कहाँ खोला गया है? तो साथियों कश्मीर में, ऑप्शन नंबर बी राइट है। हाल ही में आरबीआई ने रेपो रेट में 0.25% की बढ़ोतरी की है, जो अब बढ़कर कितनी हो गई है? तो याद रखिए 6.50%, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में फ्रांसीसी खिलाड़ी राफेल वरेन ने किस अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास ले लिया? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी फुटबॉल से। एक है राफेल नाडेल जिसका संबंध है टेनिस से। अगला है हाल ही में सत्यनारायण राजू किस बैंक के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो देखिए राइट है केनरा बैंक के, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है केनरा बैंक। हाल ही में कौन भारतीय मूल की प्रथम महिला हार्वर्ड लॉ रिव्यू की नई अध्यक्ष बनी है? तो राइट है Apsara Iyer, option number A correct हो जाएगा। नेक्स्ट है हाल ही में किस देश से संबंधित खिलाड़ी एरोन फिंच ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो राइट है ऑस्ट्रेलिया के, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। हाल ही में पैंसठवें ग्रैमी अवार्ड्स के विजेताओं की घोषणा हुई जो किस क्षेत्र में दिए जाते हैं? तो देखिए ग्रैमी अवार्ड्स जो कि साथियों संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। प्रतिवर्ष विश्व कैंसर दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट आंसर है 4 फरवरी को, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश के पूर्व राष्ट्रपति रहे परवेज मुशर्रफ का 79 इयर्स की उम्र में निधन हुआ? तो परवेज मुशर्रफ जो कि पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति रहे थे। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने गरीबी गरीब महिलाओं के लिए लाडली बहना नामक योजना शुरू की है? तो करेक्ट है साथियों लाडली बहना नामक योजना ये मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने शुरू किया है। कौन व्यक्ति हाल ही में संदीप सिंह के स्थान पर भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख बने हैं? तो देखिए भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? याद रखिए Amarpreet Singh ji, option number D. हाल ही में किस टीम ने मेंस हॉकी वर्ल्ड कप 2023 का खिताब जीता है? तो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप 2023 का खिताब जर्मनी ने जीता है, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस खेल से संबंधित भारतीय खिलाड़ी मुरली विजय ने अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास ले लिया? तो साथियों मुरली विजय जो कि क्रिकेट खेलते थे, ऑप्शन नंबर बी। प्रतिवर्ष पूरे भारत में 30 जनवरी को शहीद दिवस किनकी पुण्यतिथि पर मनाया जाता है? तो करेक्ट है साथियों महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि पर। किस खिलाड़ी ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो राइट है option number B Aryna Sabalenka ने। नेक्स्ट है किस खिलाड़ी ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो याद रखिएगा नोवाक जोकोविच ने, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है।
किस क्रिकेट टीम ने women's under 19 T twenty world cup 2023 का खिताब जीता है? तो देखिए करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भारत ने। हाल ही में पेट्र पावेल किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो पेट्र पावेल जो कि किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो भाई चेक गणराज्य के, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय पर्यटन दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट आंसर है साथियों ऑप्शन नंबर सी, 25 जनवरी को। हाल ही में 26 जनवरी 2023 को पूरे भारत में कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया गया? तो राइट है ऑप्शन नंबर ए, चौहत्तरवा। हाल ही में किसे टाटा ट्रस्ट के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो साथियों देखिए टाटा ट्रस्ट के नए सीईओ के रूप में सिद्धार्थ शर्मा जी को नियुक्त किया गया है, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में कुल कितनी हस्तियों को पद्म अवार्ड यानी पद्म पुरस्कार 2023 से के लिए चुना गया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा कुल 106 व्यक्तियों को, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। आईसीसी अवार्ड 2022 में किसे वर्ष आ, किसे वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर का पुरस्कार मिला है? तो राइट है नेट सीवर, नेट सीवर जो कि इंग्लैंड की है। आईसीसी अवार्ड 2022 में किसे वर्ष 2022 का सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर मिला है या पुरुष क्रिकेटर का पुरस्कार मिला है? तो याद रखिए बाबर आजम को, जो कि पाकिस्तान के हैं। हाल ही में 24 जनवरी 2023 को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया, जिसे पहली बार किस वर्ष मनाया गया था? तो राइट आंसर है 2019 में, ऑप्शन नंबर ए। <clears throat> कौन व्यक्ति हाल ही में नागरिक उड्डयन महानिदेशालय के नए महानिदेशक बने हैं? तो याद रखिएगा Vikram Devdutt, option number D. प्रतिवर्ष 23 जनवरी को पूरे भारत में पराक्रम दिवस किनकी जयंती पर मनाया जाता है? तो राइट है सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में कौन अमेरिकी राज्य मैरीलैंड की लेफ्टिनेंट गवर्नर बनने वाली प्रथम भारतीय अमेरिकी बनी है? तो राइट है Aruna Miller, option number C correct है। क्वेश्चन नंबर 203, हाल ही में क्रिस हिपकिंस को किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है? तो याद रखिएगा न्यूजीलैंड के, न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री बने हैं साथियों क्रिप्स क्रिस हिपकिंस, याद रखिएगा। कौन व्यक्ति हाल ही में वेदांता समूह की कंपनी याद रखिए कैर्न ऑयल एंड गैस के नए सीईओ बने हैं? तो राइट आंसर है Nick Walker, option number A. हाल ही में कौन भारत का पहला संविधान साक्षर जिला बना है? तो भाई भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन सा बना है? तो केरल का कोल्लम जिला, केरल राज्य का कोल्लम जिला। हाल ही में 19 जनवरी 2023 को राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल यानी एनडीआरएफ का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तो राइट है अठारहवां, ऑप्शन नंबर बी। कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के नए उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बने हैं? तो राइट है Pankaj Kumar Singh, option number C. Next, हाल ही में किसे आर्मेनिया में भारत की अगली राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट है option number B, Nilakshi Sinha ji को। हाल ही में किस देश से संबंधित सुंदरी आर बोनी ग्रेवियल ने मिस यूनिवर्स 2022 की प्रतियोगिता जीती है? तो याद रखिएगा साथियों ये जो है आर ब्रोनी ग्रेबियल ये अमेरिका की हैं, ठीक है, जो कि अभी जिन्होंने मिस यूनिवर्स 2022 का प्रतियोगिता जीता है। हाल ही में किसे, हाल ही में किस आईटी कंपनी या किसे आईटी कंपनी याद रखिए कॉग्निजेंट के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो याद रखिएगा रवि कुमार जी को, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में कौन तेलंगाना राज्य की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है? तो देखिए तेलंगाना राज्य की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है Shanti Kumari ji, option number B. हाल ही में जारी हुई हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारतीय पासपोर्ट को कौन सा स्थान मिला है? तो राइट है ऑप्शन नंबर बी पचासीवा। हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति नासा के तकनीकी प्रमुख बने हैं? तो राइट है साथियों एसी चरनिया, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। हाल ही में कौन ब्रो में विदेशी असाइनमेंट पर तैनात होने वाली पहली महिला ऑफिसर बनी है? तो देखिए करेक्ट है के Surabhi Jakhmola, option number B, जो कि ब्रो में विदेशी असाइनमेंट पर तैनात होने वाली पहली महिला ऑफिसर बनी है। प्रतिवर्ष 12 जनवरी को भारत भर में राष्ट्रीय युवा दिवस किनके जन्मदिन पर मनाया जाता है? तो करेक्ट है option number A Swami Vivekananda ji के जन्मतिथि पर। हाल ही में कौन पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग सेवा देने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो राइट आंसर हो जाएगा साथियों केरल, ऑप्शन नंबर ए। कौन व्यक्ति हाल ही में पेटीएम पेमेंट्स बैंक के एमडी और सीईओ बने हैं? तो देखिए पेटीएम पेमेंट्स बैंक के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो Surinder Chawla ji, option number D correct होगा। कौन व्यक्ति हाल ही में अखिल भारतीय रत्न एवं आभूषण घरेलू परिषद के नए चेयरमैन बने हैं? तो याद रखिए Sanyam Mehra ji, option number B. हाल ही में किस भारतीय राज्य की पहल जगह मिशन को UN habits world habits award 2023 से सम्मानित किया गया है? तो साथियों जगह मिशन ये किस राज्य का है? तो ये साथियों उड़ीसा राज्य से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी उड़ीसा। हाल ही में कुलदीप सिंह पठानिया को किस राज्य की विधानसभा के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो राइट है option number A Himachal Pradesh राज्य के। हाल ही में कौन जसप्रीत बुमराह के बाद भारत के अब तक के सबसे तेज गेंदबाज बने हैं? तो राइट है option number C Umran Malik. हाल ही में कौन सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है? तो राइट है K Shiva Chauhan, option number D. कौन व्यक्ति हाल ही में परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं? तो देखिए परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं Dinesh Kumar Shukla ji, option number D Dinesh Kumar Shukla. हाल ही में कितनी हस्तियों को वर्ष 2023 के प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार के लिए चुना गया? तो राइट है कुल 27 हस्तियों को, ऑप्शन नंबर बी। कौन व्यक्ति हाल ही में इंडियन ओवरसीज बैंक के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो याद रखिए अजय कुमार श्रीवास्तव जी, जो कि इंडियन ओवरसीज बैंक के नए एमडी और सीईओ बने हैं। हाल ही में हेकानी जखालू भारत के किस राज्य की पहली महिला विधायक बनी है? तो याद रखिए नागालैंड राज्य की, ऑप्शन नंबर डी।
कौन व्यक्ति हाल ही में S S S B I के नए मुख्य वित्तीय अधिकारी बने हैं? तो देखिए करेक्ट है Kameshwar Rao Kodavanti ji, option number B correct है। प्रतिवर्ष पूरे भारत में 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस किनके जन्मदिन पर मनाया जाता है? तो राइट है साथियों डॉक्टर विधान चंद्र रॉय के जन्मतिथि पर। हाल ही में किस टीम ने एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा साथियों, भारत ने, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में किसे वर्ष 2023 का लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है? तो याद रखिएगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। हाल ही में किस देश से संबंधित खिलाड़ी स्टुअर्ट ब्रॉड ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो स्टुअर्ट ब्रॉड जो कि इंग्लैंड के क्रिकेटर हैं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, इंग्लैंड। हाल ही में कौन भारतीय मूल की महिला अमेरिकी वित्त एजेंसी की उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी बनी है? तो राइट है option number C Nisha Biswal. हाल ही में कौन शंघाई सहयोग संगठन का नौवां सदस्य देश बना है? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ईरान। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस पुरुष फुटबॉल टीम ने सैफ चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी भारत ने। फ्री मूवमेंट रिजीम यानी एफएमआर के तहत सीमा पर रहने वाले जनजातियां बिना वीजा के दूसरे देश के अंदर कितने, कितनी दूरी पर यात्रा या दूरी तक यात्रा कर सकती है? तो जैसे कि मैंने आपको बताया 16 किलोमीटर तक, ऑप्शन नंबर सी। और ये भारत और म्यांमार देश के सीमा के बीच है ना। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट लॉन्च की गई है? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चेन्नई राज्य में साथियों। अगला है तमिलनाडु के चेन्नई शहर में, याद रखिएगा। हाल ही में किसे वर्ष 2022-23 के लिए ए I F F पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर का पुरस्कार मिला है? तो साथियों राइट है ऑप्शन नंबर सी, याद रखिए लाली लाली अंजुवाला छांगटे जी को। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस पुरुष फुटबॉल टीम ने सैफ चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो साथियों करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत ने। साथियों देखिए एक दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि साथियों आज इस क्लास में जो है वो रिपीट हो गए हैं, एक दो क्वेश्चन ही है, ठीक है। देखिए कौन व्यक्ति हाल ही में एसबीआई के नए मुख्य वित्तीय अधिकारी बने हैं? तो करेक्ट होगा कामेश्वर राव कोदावंती जी। अगला है, प्रतिवर्ष पूरे भारत में 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस किनके जन्मतिथि पर मनाया जाता है? तो डॉक्टर विधान चंद्र रॉय के, ऑप्शन नंबर बी, जैसा कि मैंने आपको बताया। इतने ही क्वेश्चन थे, अब अब रिपीटेड क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। कुछ क्वेश्चन थे वैसे जो हो गए थे। चलिए, हाल ही में किस टीम ने एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा साथियों, याद रखिएगा किस टीम ने, तो अपना भारत ने, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा भारत। अगला, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व क्षुद्र ग्रह दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट होगा ऑप्शन नंबर ए 30 जून को। प्रतिवर्ष भारत में 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस किनके जन्म तिथि पर या जन्म दिवस पर मनाया जाता है? तो राइट होगा option number C PC Mahalanobis के, यानी प्रशांत चंद्र महालनोबिस के जन्मतिथि पर। कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई के नए विशेष निर्देशक बने हैं? तो देखिए करेक्ट आंसर है साथियों Ajay Bhatnagar, option number C.
हाल ही में कौन विश्व क्रिकेट में लगातार 100 टेस्ट मैच खेलने वाले प्रथम गेंदबाज बने हैं? तो राइट है नाथन अलियोन, जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में आईएएस अनुराग वर्मा को किस राज्य का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है? तो राइट है साथियों ऑप्शन नंबर बी पंजाब राज्य का। कौन व्यक्ति हाल ही में हिंदुस्तान यूनिलीवर के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो करेक्ट है Rohit Jawa ji, option number D correct होगा। देखिए हाल ही में हाल ही में तेईस जून 2023 को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया गया, जिसे पहली बार किस वर्ष मनाया गया था? तो राइट है 1948 में, ऑप्शन नंबर डी। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी 23 जून को। हाल ही में कौन ब्रिक्स सीसीआई डब्ल्यू ई की नई अध्यक्ष बनी है? तो राइट है Ruby Sinha, option number B. हाल ही में जारी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में 146 देशों की सूची में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी 127वां। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व संगीत दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट है साथियों ऑप्शन नंबर ए 21 जून को। हाल ही में कौन 200 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले पहले पुरुष फुटबॉलर बने हैं? तो देखिए करेक्ट है क्रिस्टियानो रोनाल्डो। कौन व्यक्ति हाल ही में महेश कुमार जैन के स्थान पर आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर बने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा Swaminathan Janakiraman ji, option number D. हाल ही में कौन एशियन चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली तलवारबाज बनी है, पहली भारतीय तलवारबाज बनी है? तो राइट है Bhavani Devi, option number A. हाल ही में 21 जून 2023 को दुनिया भर में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया मनाया गया? तो करेक्ट होगा, याद रखिएगा साथियों नौवा, पहली बार मनाया गया था 21 जून 2015 को और अभी 2023 में नौवा मनाया गया। हाल ही में कौन अमेरिका में पहली मुस्लिम महिला फेडरल जज बनी है? तो करेक्ट होगा Nusrat Chaudhry, option number C. कौन व्यक्ति हाल ही में research and analysis analysis wing यानी रॉ के नए प्रमुख बने हैं? तो रवि सिन्हा जी। अगला है, हाल ही में केंद्र सरकार ने Nehru memorial museum and library का नाम, देखिए हाल ही में केंद्र सरकार ने Nehru memorial museum and library society का नाम बदलकर क्या रखा है? तो राइट आंसर हो जाएगा option number A PM memorial museum and library society. हाल ही में भारत के किस राज्य में गेको मिजोरामेंसिस नामक उड़ने वाली छिपकली की एक नई प्रजाति खोजी गई है? तो राइट है ऑप्शन नंबर बी मिजोरम में, मिजोरमेंसिस नाम से मिजोरम याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों, हाल ही में किस देश से संबंधित महिला खिलाड़ी नाहिदा खान ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी पाकिस्तान के। साथियों आप लोगों ने क्लास को अगर लाइक नहीं किया तो सभी साथी लाइक जरूर कर दीजिए। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने राज्य में पद्म पुरस्कार प्राप्त करने वाली सभी हस्तियों को दस हजार रुपये मानसिक पेंशन देने की घोषणा की है? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा हरियाणा राज्य सरकार ने।
प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व रक्तदाता दिवस या रक्तदान दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी 14 जून को। हाल ही में किस महिला खिलाड़ी को मई 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो ऑप्शन नंबर बी थिपाचा पुथावोंग जो कि थाईलैंड की है, याद रखिएगा। हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी को मई 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो राइट है साथियों, याद रखिए option number B Harry Tector को, जो कि आयरलैंड के हैं। कौन व्यक्ति हाल ही में सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ के नए महानिदेशक बने हैं? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखिए काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, नितिन अग्रवाल जी। अगला है, कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी आधार के नए सीईओ बने हैं? तो करेक्ट है अमी Amit Agarwal ji, option number C correct हो जाएगा। हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा साथियों Iga Swiatek, option number B correct answer हो जाएगा। कौन व्यक्ति हाल ही में इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के नए अध्यक्ष बने हैं? तो करेक्ट होगा Peter Elbers, option number A right answer है। हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो राइट होगा सिंपल सा नोवाक जोकोविच ने, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो राइट है साथियों ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराकर। कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक बने हैं? तो देखिए राइट आंसर है Janardan Prasad ji, option number D correct है। हाल ही में कौन खुद की इंटरनेट सेवा के फोन, है ना, खुद की इंटरनेट सेवा के फोन को लागू करने वाला या सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो याद रखिएगा केरल, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में जारी हुई वर्ष 2023 की राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क में किसे ओवरऑल रैंकिंग में पहला स्थान मिला है? तो देखिए राइट है आईआईटी मद्रास को। हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व सुलोचना लाटकर का चौरानबे वर्ष की उम्र में निधन हुआ, वह कौन थी? तो राइट आंसर होगा अभिनेत्री थी, ऑप्शन नंबर सी। कौन व्यक्ति हाल ही में यूएनजी के यूएनजीए के अठहत्तरवें अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं? तो साथियों डेनिस फ्रांसिस, याद रखिए ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में महाराष्ट्र राज्य के किस जिले का नाम बदलकर अहिल्याबाई होलकर नगर रखा गया है? तो राइट है ऑप्शन नंबर डी अहमदनगर का। हाल ही में कौन विश्व मौसम विज्ञान संगठन की प्रथम महिला महासचिव बनी है? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा साथियों, याद रखिए option number B Celeste Saulo. हाल ही में किस टीम ने men's hockey junior Asia cup 2023 का खिताब जीता है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी भारत ने।
हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति विश्व मौसम विज्ञान संगठन के नए उपाध्यक्ष बने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा Mrityunjay Mohapatra ji, option number C. हाल ही में 2 जून 2023 को भारत के किस राज्य ने अपना दसवां स्थापना दिवस मनाया? तो देखिएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा साथियों, तो सभी को याद रखना है तेलंगाना ने, ऑप्शन नंबर सी। कौन व्यक्ति हाल ही में steel authority of India limited यानी सेल के नए अध्यक्ष बने हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा अमरेंद्र प्रकाश। कौन व्यक्ति हाल ही में सोमा शंकर प्रसाद के स्थान पर यूको बैंक के नए प्रबंध निर्देशक बने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा साथियों, अश्विनी कुमार। नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में solar energy corporation of India limited के नए प्रबंध निर्देशक बने हैं? तो राइट है Ajay Yadav ji, option number B right answer है। हाल ही में किस देश से संबंधित लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनोव ने इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2023 को जीत लिया है? तो राइट आंसर है बुल्गारिया के, याद रखिएगा जॉर्जी गोस्पोडिनोव जो कि बुल्गारिया के हैं। अगला है, कौन व्यक्ति हाल ही में नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त नियुक्त किए गए हैं? तो साथियों याद रखिए प्रवीण कुमार श्रीवास्तव जो कि नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त नियुक्त किए गए हैं। किस क्रिकेट टीम ने आईपीएल 2023 का खिताब जीता है? तो राइट है साथियों चेन्नई सुपर किंग्स ने, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में कौन सा राज्य भारत का पहला पूर्ण ई शासित राज्य बना है? तो देखिए राइट आंसर होगा केरल, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किसे वर्ष 2023-24 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो साथियों आर दिनेश जी को, option number C R Dinesh. हाल ही में कौन अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला बनी है? तो याद रखिए देखिए रैयाना बरनावी जो कि यूएई की है, यानी यूनाइटेड अरब अमीरात की है। हाल ही में किसे त्रिपुरा राज्य पर्यटन के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट है option number B Sourav Ganguly ji को। किस टेनिस खिलाड़ी ने इटालियन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो राइट है साथियों डेनिल मेदवेदेव ने। हाल ही में किसे भारतीय सेना के नए मास्टर जनरल सस्टेंस के रूप में नियुक्त किया गया है? तो करेक्ट है अमरदीप अमरदीप सिंह ओजला जी को, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए। प्रतिवर्ष दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया जाता है? तो राइट है साथियों 21 मई को, option number B. Question number 300, हाल ही में केंद्र सरकार ने किरण रिजिजू के स्थान पर किसे भारत का नया कानून मंत्री बनाया है? तो याद रखिए अर्जुन राम मेघवाल जी को। हाल ही में सिद्धारमैया, देखिए सिद्धारमैया किस दक्षिण राज्य के नए 22वें मुख्यमंत्री बने हैं? तो राइट होगा साथियों, याद रखिएगा कर्नाटका के, option number D. Question number 302, कौन व्यक्ति हाल ही में तेल और गैस गैस क्षेत्र की नियामक संस्था PNGRB के नए चेयरमैन बने हैं? तो राइट है A K Jain, option number C. अगला है, हाल ही में किसे भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की नई अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो करेक्ट है option number B Ravneet Kaur. हाल ही में शतरंज खिलाड़ी बुप्पला प्रणीत अब तक के भारत के कौन से वे ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा बरासीवें, ऑप्शन नंबर सी। और अभी तो तिरासवें मैंने आपको बताया। अगला है, कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई के नए निर्देशक बने हैं? तो करेक्ट होगा, याद रखिएगा Praveen Sood, option number B. अगला है, हाल ही में किसे माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर की नई सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए राइट आंसर होगा Linda Linda Yaccarino, option number C. Next है, हाल ही में कौन आईपीएल में अब तक सबसे तेज अर्धशतक तेरह गेंद में अर्धशतक यानी पचास रन बनाने वाले बल्लेबाज बने हैं? तो option number C Yashasvi Jaiswal. हाल ही में कौन फैशन ब्रांड गुची की पहली इंडियन ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनी है? तो राइट है Alia Bhatt, option number D. अगला है, प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी ग्यारह मई को। हाल ही में किस महिला खिलाड़ी ने अप्रैल 2023 के लिए ICC player of the month का पुरस्कार जीता है? तो याद रखिएगा नारुमोल चाईवाई जो कि थाईलैंड की है, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी ने अप्रैल 2023 के लिए ICC player of the month का पुरस्कार जीता है? तो फखर जमान ने, याद रखिए फखर जमान जो कि पाकिस्तान के हैं। हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी ने वर्ष 2023 का Laureus world sportsman of the year का पुरस्कार जीत लिया है? तो देखिए राइट है लियोनेल मेस्सी ने, जो कि फुटबॉल से संबंधित है। हाल ही में पुलित्जर प्राइज 2023 के विजेताओं की घोषणा हुई, जो किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी पत्रकारिता के क्षेत्र में। अगला है, कौन व्यक्ति हाल ही में मेरिलबोन क्रिकेट क्लब एमसीसी के नए अध्यक्ष बने हैं? तो करेक्ट है साथियों Mark Nicholas, option number C. हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 के 180 देशों में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो राइट है एक सौ इकसठवां, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति विश्व बैंक के नए अध्यक्ष बने हैं? तो करेक्ट है option number C Ajay Banga. हाल ही में किसने अतनु कुमार दास के स्थान पर बैंक ऑफ इंडिया का नया एमडी और सीईओ नियुक्त किया है? तो करेक्ट है रजनीश कर्नाटक को, option number B right answer हो जाएगा। हाल ही में कौन चीन के प्रथम विश्व शतरंज चैंपियन बने हैं? तो राइट है साथियों Ding Liren, option number C. अगला है, कौन व्यक्ति हाल ही में साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष बने हैं? तो राइट है Pankaj Singh, option number C. हाल ही में दिए गए फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? तो याद रखिए राजकुमार राव को, ऑप्शन नंबर बी राइट है।
हाल ही में किस राज्य में भारत की पहली वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया गया है? तो देखिएगा करेक्ट है ऑप्शन नंबर एक, केरल राज्य में। कौन व्यक्ति हाल ही में आईटी उद्योग की शीर्ष व्यापार संस्था नैसकॉम के वर्ष 2023-24 के लिए अध्यक्ष बने हैं? तो करेक्ट है Anant Maheshwari, option number C right answer है। चलिएगा आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी विश्व बैंक के लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो याद रखिएगा राइट आंसर हो जाएगा साथियों अड़तीसवां स्थान, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, हाल ही में कौन जल बजट अपनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर डी केरल। याद रखिएगा जल बजट को अपनाने वाला भारत का पहला राज्य। प्रतिवर्ष विश्व पृथ्वी दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? और देखिए इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए कि प्रतिवर्ष विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, 19 अप्रैल, 21 अप्रैल, 22 अप्रैल या 24 अप्रैल को। इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन के नए अध्यक्ष बने हैं? तो राइट है Arun Sinha ji, option number A. अगला है, हाल ही में कौन वीरता पुरस्कार पाने वाली भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी बनी है? तो करेक्ट है Deepika Mishra, option number B. हाल ही में केजदा भरूचा किस निजी क्षेत्र के बैंक के नए उप प्रबंध निर्देशक बने हैं? तो राइट है H D F C bank के, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किसे वर्ष 2023 का लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड मिला है? तो राइट है आशा भोसले को, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में कौन Wisden cricketer of the year सम्मान जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी है? तो राइट है हरमनप्रीत कौर, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में कौन अज्ञात शवों का डीएनए डेटाबेस बनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो राइट है साथियों ऑप्शन नंबर सी हिमाचल प्रदेश। हाल ही में किस सुंदरी ने फेमिना मिस इंडिया 2023 का ताज जीता है? तो करेक्ट है नंदिनी नंदिनी गुप्ता ने। अगला क्वेश्चन है साथियों, हाल ही में कौन लसित मलिंगा का रिकॉर्ड तोड़कर आईपीएल में अब तक के सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए हैं? तो देखिए राइट है Kagiso Rabada, option number A. हाल ही में किस शहर में उत्तर पूर्वी भारत के पहले एम्स का उद्घाटन किया गया? तो करेक्ट है गुवाहाटी में, ऑप्शन नंबर बी राइट है। प्रतिवर्ष पूरे भारत में 14 अप्रैल को किस महापुरुष की जयंती मनाई जाती है? तो राइट है भीमराव अंबेडकर की, ऑप्शन नंबर डी। किस पुरुष क्रिकेटर को मार्च 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो याद रखिएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों साकिब अल हसन को, ठीक है, बांग्लादेश के ऑलराउंडर खिलाड़ी। किस शहर में भारत का पहला three D printed post office खोला जाएगा? तो राइट है बेंगलुरु में, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। हाल ही में भारत की पहली semi high speed regional rail का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो याद रखिएगा रैपिडेक्स, ऑप्शन नंबर बी।
हाल ही में कौन सा राज्य भारत का पहला पूर्ण ई शासित राज्य बना है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों Kerala, option number D right answer है। हाल ही में कौन अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला बनी है? तो जैसे कि मैंने आपको बताया रयाना बरनावी जो कि यूएई की हैं। हाल ही में किसे त्रिपुरा राज्य पर्यटन के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो साथियों करेक्ट आंसर हो जाएगा सौरभ गांगुली को, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई के नए निर्देशक बने हैं? तो Praveen Sood, option number B correct answer हो जाएगा साथियों। आप सभी साथियों को जरूर से जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 345, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य कर्मचारी डेटाबेस अद्यतन को शुरू किया है? तो राइट आंसर है साथियों ऑप्शन नंबर ए महाराष्ट्र ने। अगला हाल ही में किस राज्य में हाथियों की संख्या में रिकॉर्ड हुई है? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों कर्नाटका में। देखिए कर्नाटका में पहले हाथियों की संख्या कितनी थी? तो पहले हाथियों की संख्या थी छः हज़ार उनचास, जो बढ़कर अभी हो गई है छः हज़ार तीन सौ पंचानबे, याद रखिएगा। हाल ही में कौन सी स्मॉल फाइनेंस बैंक 24/7 video call banking सेवा प्रदान करेगा? तो करेक्ट है AU small finance bank, option number C. हाल ही में किस राज्य के मंत्रिमंडल में जल पर्यटन और साहसिक माफ करना, देखिए हाल ही में किस राज्य के मंत्रिमंडल में जल पर्यटन और साहसिक अस्वस्थता खेल नीति 2023 को मंजूरी दी गई है? तो उत्तर प्रदेश राज्य, याद रखिएगा, option number A correct answer हो जाएगा। हाल ही में किसे तटरक्षक बल के अतिरिक्त महानिर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो याद रखिए एस पर, परमेश जी को, ऑप्शन नंबर डी। आज के क्लास का अंतिम क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार गृह लक्ष्मी योजना शुरू करेगा? तो देखिए गृह लक्ष्मी योजना को तेलंगाना राज्य सरकार शुरू करने वाला है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। तो साथियों टोटल 350 क्वेश्चन जनवरी 2023 से अभी जुलाई जुलाई 2000, माफ करना जुलाई बोल रहे हैं यार, अगस्त अगस्त 2023 का संपूर्ण निचोड़ मैंने करा दिया। इसके अलावा आज 1 सितंबर के भी क्वेश्चंस मैंने इस क्लास में आपको ऐड करके बता दिया है। तो आपको क्लास कैसा लगा है जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए। क्लास को लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में। वीडियो को लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा, ठीक है। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।